वालेकुम फ्रेंड, खुशी का दिन भी है और आज मैं उदास भी हूँ। उदास क्यों? क्योंकि आज मेरी एनिवर्सरी है, तो ये उदासी के दिन बात नहीं है, ये तो खुशी की बात है। उदास इसलिए हूँ क्योंकि अकेली हूँ, कुछ भी कहीं जाने का मन नहीं किया। अकेले अकेले क्या ही सेलिब्रेट करो फ्रेंड। देखो ये एनिवर्सरी एक दिन एक ऐसा होता है कि हस्बैंड वाइफ साथ में इंजॉय करते हैं, साथ में आ, मतलब बाहर जाते हैं या कुछ भी ऐसे घर पे सेलिब्रेट कर लो छोटा सा, तो साथ में ही अच्छा लगता है। अब अकेले क्या ही सेलिब्रेट करो, क्या ही करो, अच्छा भी नहीं लगता है। दिल बहुत उदास था इसलिए कहीं गई नहीं। आज मैंने नया बुरखा पहना है, ये पहले जो पहनी थी ना वो भी नया था, पर उसको मैंने धोने डाल दिया है। इसकी स्लिप ऐसी है कुछ, तो मैंने आज इसको पहना है, लेकिन पहना है पर कहीं गई नहीं हूँ, कहीं भी जाने का मन नहीं हुआ। सिर्फ साथ को चिकन चंगेज़ी खानी थी तो उसको चिकन चंगेज़ी दिला के लाई हूँ, क्योंकि मैंने पहले उससे बोला था कि मैं कहीं घूमने चलेंगे अपन, शायद सदर वदर उसको ले जाऊँगी, कुछ खिला पिला के ले आऊँगी। फिर ऐसे मेरा मन ही नहीं हुआ। जब मन नहीं हो ना फ्रेंड, तो दुनिया की कोई भी जगह वो अच्छी नहीं लगती है। दिल खुश होना चाहिए तभी कहीं जाने में ही मज़ा आता है। तो मैं नहीं गई हूँ, बस अच्छा नहीं लग रहा। और मेरी शादी को ALHAMDULILLAH माशा अल्लाह 13 साल COMPLETE हो गए हैं। आज 2011 में हुई थी 2 नवंबर को, और आज 2 नवंबर है, 2011 से लगा लो 13 साल COMPLETE हो गए हैं और 14वीं साल लग गई, कल से लग जाएगी। तो बस यही है फ्रेंड। और बहुत सारी बातें थी माइंड में चल रही थी। ऐसी मेरी शादी की कुछ अच्छी यादें हैं नहीं जो मैं आपके संग शेयर करूं। शादी के बाद के दिन जब से हम लोगों ने, सोहेल ने, मैंने अपनी लाइफ, अपनी अपनी ज़िंदगी को अपने हिसाब से जीना शुरू किया, वो यादें बहुत सारी हैं। पर शादी में ऐसी कोई अच्छी यादें नहीं बनी मेरी जो कि मैं आपके संग शेयर कर सकूं फ्रेंड। और बस एक यही चीज़ मैं कहना चाहूँगी जो कि मेरे रात से मेरी माइंड में हिट कर रही थी, तो मुझे लगा था शेयर करना है तो शेयर करना। अच्छा लगे किसी को, बुरा लगे तो हर बात किसी को अच्छी नहीं लग सकती और हर बात अच्छी लगे ये ज़रूरी भी नहीं है, सबकी अपनी सोच होती है, मैं वही बोलती हूँ। तो फिर भी मैं कहूँगी क्योंकि ये बात मुझे लग रहा है कहनी चाहिए। मच्छर तो मेरी जान पे बनाए। मैं सोच रही हूँ बात करूँगी तो मैं मोबाइल को कहीं रख तरह से सेटअप हुआ है, कहीं समझ में नहीं आ रहा उसके मोबाइल को मैं कहाँ रखूँगी जहाँ से अच्छी सी आवाज़ भी आए मेरी और मैं आपसे बात भी कर पाऊँ। अच्छा एक फ्रेंड एक बात बताइए आप, ठीक है, मैं अब देखो बात चल रही है शादी की, एनिवर्सरी की, तो जाहिर सी बात है मैं अपना ही एक्सपीरियंस आपके साथ में शेयर करूँगी। शादी होके जब लड़की जाती है, कोई भी लड़की, मैं भी शादी होके गई हूँ, आप भी गए हैं, आपकी बच्ची भी जाएगी, आपकी बहन भी शादी होके किसी के घर में जाएगी, तो ससुराल वाले इस चीज़ को क्यों नहीं समझते हैं कि जो लड़की आई है उसको ना पहलों से पहले से नहीं पता था ना कि घर में किसको ठंडा खाना, ठंडा पानी पसंद है, किसको चाय पसंद है और किसको कितने बजे खाना पसंद होता है, सास को कितनी मिर्ची चाहिए, ससुर को कैसा खाना चाहिए, देवर को कैसा खाना चाहिए, नंद को कितने बजे खाना चाहिए, खाने में क्या पसंद है, कौन गोश्त मांस मच्छी खाता है, कौन सब्जी खाता है, कौन दाल खाता है, किसको रोटी चाहिए, ये किसी किस लड़की को पता होता है शादी से पहले।
किसको पता होता है? पहले से कुछ ऐसा ख्वाब तो आते नहीं है ना कि हमारी उस घर में शादी हो रही है तो वहाँ पे ना मेरे जितने भी घर के रिश्ते लोग हैं ना, जो देवर, जेठ, जेठानियाँ, सास, ससुर, उन सबको सबको ना हमें ख्वाब में ताबीर आ जाती है कि इनको ये पसंद है तो हम बचपन से उस चीज़ की ट्रेनिंग लेने लगते हैं। ऐसा नहीं होता है ना, पॉसिबल ही नहीं है। शादी होके जाओ आप किसी घर में, साथ आवाज़ आ रही है बेटा, शादी होके आप जा रहे हो तो ना क्यों घर के लोग, ससुराल वाले क्यों ये उम्मीद रख लेते हैं कि जो लड़की आई है ना, आती है एकदम वेल ट्रेन है वो, और वो तो फटाफट उसको सब चीज़ आनी चाहिए, रोटी भी पतली बनानी चाहिए, सालन भी सही टाइम पे बनाना चाहिए, सब चीज़ बनानी भी आनी चाहिए, चाय भी बनानी आनी चाहिए, और मतलब हर चीज़ में परफेक्ट होनी चाहिए। क्यों परफेक्ट क्यों होनी चाहिए? आप परफेक्ट हो? दुनिया का कौन इंसान परफेक्ट है? एक बताओ, एक नाम बताओ, दुनिया की कौन सी औरत है जो शादी से पहले सब कुछ सीख के आती है? भाई मैंने तो नहीं देखी अपनी लाइफ में, मैंने नहीं देखी है। और अगर घर का काम करते भी हैं तो ससुराल के काम में और मायके के काम में फ़र्क होता है। ससुराल में एक जिम्मेदारी टाइप आ जाती है, आपको टाइम देना चाहिए ना। आप सोचते हो ना लड़की आ गई ना अब तो भाई उम्मीद बांध लो, भाई सुबह जल्दी उठना है, सबको टाइम पे खाना देना है, सबकी पसंद का भी ख्याल रखना है, किसको क्या पसंद है, किसको चावल रोटी पसंद है, ठीक है ना, किसको मिर्चें ज़्यादा खाता है, कोई कम मिर्चें खाता है, भाई ये सब चीज़ें उसको अपने माइंड में चल लेके चलनी पड़ती है। चलो भाई लेके चलेंगे, लेकिन एक टाइम देना चाहिए ना आपको। कोई लड़की आपके ससुराल में आई है तो देखो हर एक लड़की अपने ख्वाब लेके आती है। आप फिल्मों में देखते हो, नाटकों में देखते हो ना कि लड़की शादी से पहले एक मतलब माइंड में एक चीज़ लेके चलती है कि आ, मेरे ससुराल ऐसा होगा, मैं अपनी शादी में ऐसा करूँगी, मैं शादी के बाद ऐसा घूमूंगी, ऐसा मेरे ससुराल होगा। तो वो रियल होता है, हर लड़की सोचती है ससुराल वालों के संग एंजॉय करेगी, एकदम उसकी उसको सास उसकी माँ जैसे उसको प्यार करेगी, उसकी गलतियों को सबके सामने टोकेगी नहीं। एक उस एक माँ ना अपनी बेटी की बुराई चार लोगों के सामने नहीं करती है, लेकिन एक बहू की बुराई वो पचास लोगों के सामने कर जाती है। इसलिए सास कभी माँ नहीं बन सकती। माँ ना कभी भी अपनी कोई भी बेटी उसकी गलती करी हो, चाहे मेरी भी माँ है, मैंने भी कितनी सारी गलतियाँ करी हैं और कर करती हूँ अपनी लाइफ में। मैं वही बोली, मैं तो इंसान हूँ ना भाई, मैं इंसान हूँ, मैं गलतियाँ करती हूँ, मैं फरिश्ता नहीं हूँ कि जो मेरे से गलतियाँ नहीं होती हैं, मेरे से गलतियाँ होती हैं। लेकिन मेरी माँ शायद उसको बुराई नहीं करेगी, लेकिन एक बहू बहू की बुराई करने में सास कभी सोचती नहीं है, बहुत जल्दी से बुराई कर देती है, कर देती है ना कि ये ऐसी है, वैसी है, ऐसी है, वैसी है, कर देती है, फुसर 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 करके वो सारी बातें अपना कर देती है। अपनी बेटी में पचास ऐप भी होंगे ना तो कभी अपनी बेटी की बुराई नहीं करेगी। चलो वो तो एक बात हो गई। दूसरी, अगर आपके घर में एक बहू आई है, आप उसको टाइम दो, साल, दो साल, छः साल, चार साल, पाँच साल, जो भी आप दे सकते हो भाई, टाइम लगेगा। एक घर छोड़ के अपने माँ बाप, भाई बहन, अपना एक बस्ती मोहल्ला, दोस्त सहेली को छोड़ के तुम्हारे घर में आई है, टाइम दो ना उसको, उसको उसकी नई नई शादी हुई है, नई नई लाइफ है उसकी, उसको अपनी लाइफ एंजॉय करने दो, क्योंकि जो वक्त है वो ये वक्त दोबारा नहीं आएगा ज़िंदगी में। उसको खुश रहने दो, उसको घूमने फिरने दो, उसको सपोर्ट करो।
नहीं भाई, बहू आई है ना, वो सबके उठने से पहले उठ जाने का, सबके उठने से पहले जाग जाओ, उसको मोटी रोटी नहीं बननी चाहिए, है ना। ऐसा खाना बनाती है, खाना नहीं बनाया तेरी माँ ने, खाना नहीं सिखाया? भाई नहीं सिखाया हमारी माँ ने हमें खाना, हम सब कुछ बाद में सीखे। आप एक बात को गौर समझना, एक लड़की, एक कोई भी लड़क-, लड़का या लड़की जब डॉक्टर बनने जाते हैं, डॉक्टर की पढ़ाई करते हैं ना, है ना, तो उनको भी ना ट्रेनी डॉक्टर बोला जाता है। क्यों ट्रेनी डॉक्टर बोला जाता है? क्योंकि वो ट्रेनिंग लेते हैं डॉक्टर का, ऑपरेशन का, ये बच्चे पैदा कैसे होते हैं, टाँके कैसे लगते हैं, अ, दवाइयाँ कैसी दी जाती हैं, उनको सालों लग जाती हैं फ्रेंड डॉक्टर बनने में, एम बी बी एस बनने में। वो ट्रेनिंग डॉक्टर कहलाते हैं, तब जाकर वो ट्रेनिंग डॉक्टर बनते हैं, ठीक है ना, क्योंकि टाइम दिया गया उनको, उनको पढ़ाई के बाद डॉक्टर नहीं बनाया गया, उन्होंने ट्रेनिंग ली है। एक फ़ौजी जब, अ, ल-, जंग, जंग के लिए जाता है सरहद पे या वैसे ही, तो वो उसको भी ट्रेनिंग दी जाती है ना, आती है उसकी भर्ती होती है, भर्ती के बाद उसको सालों एक ट्रेनिंग लेनी पड़ती है, ट्रेनिंग के बाद ही लगता है कि हाँ ये परफेक्ट है, अब ये जंग के लिए कहीं पे भी जा सकता है, उसको ट्रेनिंग दी जाती है। कोई भी इंसान जब जॉब करने के लिए खड़ा होता है अपने स्टोर पे, तो उसको बताया जाता है भाई ये ये माल इधर रखा है, इसको माल को ऐसे लगाना है, तो साल छः महीने उसको लगते हैं उस दुकान को समझने में, और दुक-, मालिक को, मा-, स्टाफ को समझने में, स्टाफ को मालिक को, मालिक के मैनेजर जो लोग होते हैं उसको समझने में थोड़ा टाइम लगता है। हाँ, अपन भी वक्त देते हैं ना, बहू को, बहू ही जब आपके घर में आती है, आप उसको वक्त क्यों नहीं देते हो, उसको क्यों उस, उस, उसमें नहीं अपने, अ, ढालते हो अपने, अपने घर में कि हमारे यहाँ ऐसा होता है, बेटा सीख तू देख, अभी घबरा मत, तू परेशान मत हो, तेरा ही घर है, तुझे ही संभालना है, ऐसा होता है, इसको टाइम दो। न, आप क्यों ये सोचते हो, एक सास और एक सास न-, स-, नंद है या घर के लोग ये क्यों सोचते हैं कि ये एकदम परफेक्ट आई होगी, ये तो पहले से ट्रेनिंग लेने आई होगी। पहले से ट्रेनिंग लेके कौन आता है? एक बच्चा भी पेट में जब आता है तो उसको नौ महीने लग जाते हैं दुनिया में आने में, नौ महीने। और जब वो वक्त से पहले आ जाता है ना, बहुत सी डिलीवरी सात महीने में हो जाती है, तो वो बच्चा क्या होता है ना, आ, अब, अब वक्त से पहले आ जाता है तो थोड़ा सा ना डॉक्टर उसको मशीन में रखते हैं ताकि ये यहाँ की आबो हवा को थोड़ा सा ऑब्जर्व कर सके, क्योंकि वक्त से पहले आ गया है। तो उसको ट्रीटमेंट दिया जाता है, डॉक्टरों की देख रेख में रखा जाता है। नौ महीने जब हो जाते हैं तब वो बोलते हैं हाँ ये अभी ठीक है। अ, बच-, बच्चा रातों रात नहीं बढ़ जाता, रातों रात तो नहीं दुनिया में आ जाता ना कि आज प्रेग्नेंट हुए तो कल बच्चा आ गया। नौ महीने लगते हैं बच्चों को बड़ा होने में पेट में। तो कैसे आप एक बहू को क्यों नहीं टाइम देते हो, क्यों ऐसा समझते हो कि वो तो बहुत समझदार आएगी? भाई जो शादी की जो एज होती है उस टाइम पे कौन इंसान समझदार होता है, कौन इंसान इतना है वो होता है कि उसको रोटी, उसको पाए ना बोंग, उसको खाना सब चीज़ बनाना आती है, अच्छी से बात भी करना आती है, बात करते में गलतियाँ भी हो जाती हैं, हो जाती है ना, किसी से हमने अच्छे बा-, सही से बात नहीं करी है, क्यों नहीं टाइम देते हो आप उसको?
यही चीज़ मैं, मेरे को पता है रात से मेरे को मेरे को ये चीज़ काफ़ी दिन से थी, मेरे को बोली इंशाल्लाह किसी दिन इस टॉपिक पर बात करूँगी, इंशाल्लाह कभी करूँगी। क्यों एक लड़की जब शादी होकर कर, कर, करके आपके घर में आती है, बहू बन के आती है, आप क्यों नहीं टाइम देते हो उसको, क्यों नहीं देते हो उसको, उसकी ज़िंदगी क्यों नहीं जीने देते हो कि आप तो जी बेटा हम लोग हैं, हम लोग तेरे साथ खड़े हैं, तू घबरा। आती चीज किचन में, अरे कोई नई नई जगह पे खाना बनाना, वहाँ की समझ में नहीं आता कौन सा सामान किधर है। और क्या होता है ना, कभी कभी घबराहट में अच्छी चीज़ भी बुरी बन जाती है, कभी कभी हम लोग से भी गलतियाँ हो जाती है। आज मैं इतने सालों से खाना बना रही हूँ, कभी कभी मेरे से दाल भी जल जाती है, खाना भी जल जाता है, सालन में कभी नमक भी तेज़ हो जाता है, कभी मिर्च भी तेज़ हो जाती है, हो जाती है, इंसान है, फरिश्ते थोड़ा है कि गलतियाँ नहीं होंगी। लेकिन नहीं, ससुराल में ऐसा समझा जाता है कि ये लड़की अब आ गई है ना, ये तो एकदम परफेक्ट आएगी, रोटी भी फूली फूली देगी हम लोग को। भाई रोटी तेरी पिचकी क्यों है, रोटी बेलते में बहुत सी साँसें होती है ना, नज़र रखती हैं, भाई रोटी तेरी मोटी क्यों बन रही है, हमारे यहाँ तो सब पतली खाते हैं। भाई उसको कैसे पता तुम्हारे यहाँ पतली खाते हैं, वो सीख जाएगी, टाइम दो उसको, बताओ कि पतली रोटियाँ बनती हैं तो ऐसी बनती हैं, उसने अपने घर में नहीं बनाई होंगी पतली रोटी, उसके घर में कम मिर्चें बनती होंगी तो वो कम मिर्चें डालती है। आप बताओ कि आपके घर में ज़्यादा मिर्चें डलती है, बेटा हमारे घर में इतनी मिर्चें डलती हैं, इतना धनिया डलता है, हमारे घर में इतना ऑयल डलता है। आप उसको टाइम दो। मैं वही बोल रही हूँ, हर इंसान ट्रेनिंग लेके आता है काम करने के लिए, जॉब करने के लिए। और ये जो एक लड़की शादी करके बहू बन के आपके घर के अंदर आती है तो वो पूरी ज़िंदगी की जॉब आपके घर के अंदर संभालने वाली है, तो उसको ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसको आपके सपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर गलती होती है तो फुसकारी मारना, बुराइयाँ करना, कौनी मार मार के बातें करना, चाय ऐसी बना दी ना, चाय फलाना ढिमका वैसा कर दिया। इसीलिए लोग आपकी बहुएं फिर ऐसी सासों से दूर हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि भाई उन लोगों को ऐसी चुदर चुदर राग चुदरी बातें ना किसी को नहीं पसंद आती हैं, किसी को नहीं पसंद आती हैं, क्योंकि भैया सबको ट्रेनिंग चाहिए, बहू को ट्रेनिंग देने के लिए कोई नहीं है उसको, तो उसके लिए तो भाई ये भी नहीं सोचते हैं बुराई करने से पहले, भाई ये हमारी पड़ोसी है, हम इससे अपने घर की घर की बहू की बुराई बाहर कर रहे हैं, शर्म करो आप अपने घर की बहू की बुराई जब पड़ोसियों से करते हो। बेटी की बुराई करो, करके दिखाओ बेटी की बुराई, क्यों आपकी बेटी तो अलग से उतरी है, उसके अंदर तो कभी उसने कभी ज़िंदगी में गलती नहीं करी, कभी मुंह से उसके गलत अल्फाज नहीं निकले। एक बहू के मुंह से कुछ नहीं निकलना चाहिए, ज़ोर से नहीं हंसना चाहिए, ये नहीं हंसना। अरे बाप रे, मैं वही बोलती हूँ कि ऐसे लोगों को ना पता है भाई, ऐसे माओ को अपने बेटों की शादी ही नहीं करनी चाहिए। जो तुम अगर सोचती हो कि जो बहू आएगी वो तो भाई गलती नहीं होने वाली है, भाई ऐसी दुनिया में कोई लड़की नहीं बनी है, तो आप तो अपने बेटों की शादी मत करो, उनको कुंवारा ही रहने दो। क्योंकि लड़कियां हैं, इंसान हैं, गलतियां होती हैं, क्योंकि इंसान गलती करने के लिए ही पैदा हुआ है भाई। आज की सदी के लोग हैं हम लोग, आज की सदी के, उस सदी में इंसान का गलत गलत ना करना, ये गलत नहीं होना पॉसिबल ही नहीं है। कितना भी इंसान संभाल के चल, आज हमको लाइफ गुजर जाती है, तब जा, इतना टाइम बीत गया, तब जाके हम लोग अच्छी बुरी चीज़ों को समझें। अब जिस वक्त शादी की जो एज होती है, एक लड़कपन की एज होती है, उस टाइम पे आप उससे सब कुछ उम्मीद करने लगते हो। अगर वो बोल दे ना मुझे ये चीज़ बनाने आती है, हाँ इसको तो ये बनाना नहीं आता, अरे अम्मी इसको तो चाय भी बनाने नहीं आती है, इसको तो चाय, मैंने फिर बाद में ना जब चाय हमने सिखाया इसको, तो हमारी भाभी को तो कुछ नहीं आता, हमने सिखाया सब इसको।
अच्छी बात है, मेडल मिल जाएगा फिर आपने सिखाया है तो। बताओ कौन सा मेडल चाहिए, कौन से चौराहे पे आपकी मूर्ति चाहिए, वहाँ बन जाएगी आपकी मूर्ति। तो भाई मेरी तो कुछ ऐसी गुड मेमोरीज़ है नहीं जो मैं आपके संग शेयर करूँ। मेरे शौहर के संग मेरी अच्छी अच्छी मेमोरीज़ है, इंशाल्लाह वो जब आएंगे जब भी जब भी मैं आपके संग शेयर करूँगी। जो भाई मेरे को सही गलत लगता है मैं बोल देती हूँ। मुझे तो किसी की एक प्याली सालन का तो मैं वो रखती नहीं हूँ, भाई ये मुझे दावत नहीं देगा, ये मुझसे नाराज़ हो जाएगा, इसके यहाँ से मुझे सालन आना बंद हो जाएगा। अल्लाह माफ़ करे, ऐसे सालन उसको मुबारक। सच बोलने वाला इंसान ही मेरे को पसंद आता है, इसलिए शायद लोग मेरे से मेरे से दूर ही भगते हैं, इसलिए भगते हैं ना क्योंकि सच नहीं सुनते हैं, सच सुनना नहीं आता उनको। अपने बच्चों की, उनके बेटे परफेक्ट होते हैं, उनकी बेटियां परफेक्ट होती हैं, लेकिन किसी की घर की आई हुई बेटी परफेक्ट नहीं होती। उसके माँ बाप ने उसको कुछ सिखाया ही नहीं है, ऐसी भेज दिया शादी करके। उसके माँ बाप को क्या पता था कि भाई तुम लोग तो ऐसे मेरी बेटी की परीक्षा लेने बैठ जाओगे। एक परीक्षा देने के लिए, एक पेपर देने के लिए लड़कियां बेटे कितने मेहनत करते हैं, पूरा साल बाद, एक साल के बाद फाइनल रिजल्ट आता है, हैं उसमें भी ग्रेड दे दिया जाता है, तैंतीस परसेंट से पास कर दिया जाता है। आप तो अगर निन्यानवे अच्छा ही करी है ना बहू ने, एक गलती हो जाती है ना उससे, तो वो निन्यानवे अच्छा ही बेकार है, वो एक गलती हाईलाइट करती है, फेल, हमारी बहू अच्छी नहीं है, हमारी बहू अच्छी नहीं है, इसका वो बना लिया है, गुलाम बना लिया है इसने अपना, बेकार है। ऐसे ऐसी अल्फाज सुनी हूँ और सुनने को मिलते हैं कभी कभी फ्रेंड किसी की भी, बहुत सारी फ्रेंड है मेरी, बहुत सारे लोग हैं टच में है मेरे, और जो इतनी अच्छी है ना फ्रेंड मेरी, मेरी नमाज़ पढ़ती है, मेरी मेरी फ्रेंड है नमाज़ पढ़ती है, अपने घर को इतने अच्छे से लेके चलती है ना फ्रेंड, लेकिन आज भी उसको जो इज्जत मिलनी चाहिए थी ना फ्रेंड, वो इज्जत नहीं मिली है। क्योंकि अच्छे लोगों को ना, अच्छे लोगों को आज की दुनिया नहीं है, अच्छे लोगों को लोग डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे। ये इंसान अच्छा कैसे है, उसको डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, उसके अंदर बुराइयां निकालते हैं। भाई हम इतने अच्छे नहीं है तो हमारे सामने इतना अच्छा कैसे बैठ गया, तो फिर बुराइयां निकालना चालू कर देते हैं। और ये मैं चीज़ देखी हूँ कि अच्छे लोगों की तो दुनिया में कदर तो है ही नहीं। आजकल चापलूस लोगों लोगों की दुनिया में जगह है, जो एक कपड़े जोड़ा कपड़ा मिल जाए या एक थोड़ा सा सालन मिल जाता है या ज़रूरत पे अगर कोई हेल्प हो जाए तो फिर ज़िंदगी भर उनकी मालाएं जपते रहो भाई, ऐसे लोग हैं दुनिया में। और जो सच बोलने वाले लोग होते हैं ना, उनसे पता है लोग क्या बोलते हैं, हमने इसे छोड़ दिया है, हम इसे नहीं रखते। ये ये नहीं बोलते कि वो हमसे नहीं रखती है, ये नहीं बोलेंगे, ये हिम्मत ही नहीं है बोलने की, नाक कट जाएगी ऐसे अगर बोल देंगे वो हमसे नहीं रखती है, ये बोलेंगे हम उससे नहीं रखते। तो भाई मैं तो फिर से मैं बोल रही हूँ, एक लड़की जब बहुत सारे ख्वाब हकीकत में लेके आती है, नाटकों में फिल्मों में दिखाया जाता है, ये, ये गलत नहीं है। एक लड़की जब शादी करके आती है, आपकी बेटी जब शादी करके जाएगी, आप अपनी बेटी से पूछना तेरे क्या क्या ख्वाब है, जब तू अपनी अपने घर जाएगी शादी करके तो उसके इतने सारे ख्वाब होंगे। हर लड़की चाहती है अच्छा शौहर, अच्छा घर, अच्छा परिवार, जहाँ उसको अच्छे से रखें। गलतियाँ हो तो नज़र नज़रअंदाज कर दें, गलतियाँ हो तो अकेले में समझाएं, ना कि एक चरपाई पे बैठ के, एक ग्रुप में बैठ के उसको पॉइंट ऐसे उंगली करके बताए ये तो ये तूने कराई, ये गलत कराया, तो ये नहीं, ये, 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 ऐसा।
तो अगर जो चाहते हैं ना कि हमारे बेटों के लिए बहू परफेक्ट आए तो भाई आप शादी मत करना अपने बेटों की। आज के ज़माने में परफेक्ट होना पॉसिबल ही नहीं है। और अगर आप किसी लड़की को टाइम दे सकते हो, उसको सपोर्ट कर सकते हो, उसको बोलो हम हैं, गलतियाँ हो जाए, बता बेटा मुझसे क्या पूछना है, बता मुझे बता। ये नहीं बोलना तुझे कुछ आए नहीं तो घर से कुछ सीख के नहीं आई है, तो भाई मत करना। अपने लड़कों को कुंवारा ही रखना, आप आप कुंवारा रखना, अपने बच्चों को अपने पास में रखना, काम वाली रख लेना, पंद्रह बीस हज़ार रुपये लेगी घर के सारे काम करने के, ज़िंदगी भर देती रहना। ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करना, नहीं अच्छा लगा हो तो मत करना। आप मेरी ये दिल की बात थी जो मैंने आपके संग शेयर कर दी। इंशाअल्लाह जल्दी मिलूंगी नए ब्लॉग के साथ में। अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना, बस सपोर्ट करना, सच्चाई को सपोर्ट करना, सच कहने की ताकत डालो, भले से कोई दावत देना छोड़ दे, सच बोलना सीखो, किसी की गलत बातों को बर्दाश्त करना मत, मत सीखो। अगर बर्दाश्त करोगे ना, सामने वाला गलत इंसान ना आपके ऊपर हावी हो जाएगा फ्रेंड, हावी हो जाएगा अगर आपने गलत इंसान का साथ दे दिया तो। अल्लाह हाफिज़।